नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। आतंक पर Modi सरकार का करारा वार देखने को मिला है। दरअसल NIA ने बड़ा एक्शन लेते हुए खालिस्तानी आतंकी पन्नू की प्रॉपर्टीज को सीज कर लिया है और इसी के साथ ही नोटिस भी चिपका दिया है। बता दें कि लगातार Canada और भारत के बीच तलखी बढ़ती जा रही है। इस बीच जहां देखने को मिला कि इस वक्त लगातार खालिस्तानी मुद्दे को लेकर के भारत और Canada के बीच में विवाद बढ़ता जा रहा है, इस बीच ये भी देखने को मिला कि कैसे Canada के प्राइम मिनिस्टर Justin Trudeau ने बकायदा निज्जर की हत्या का आरोप भारतीय जांच एजेंसी पर भी लगाया। इसके बाद से ही लगातार भारत भी इस आरोप को बेबुनियाद, आधारहीन करार दे रहा है। तो वहीं पन्नू ने भी एक वीडियो शेयर किया था जिसमें उसने ये कहा था कि जो Canada में हिंदू रह रहे हैं उन्हें Canada छोड़ करके चले जाना चाहिए, जिसके बाद भारत सरकार का ये बड़ा एक्शन देखने को मिला है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि NIA ने खालिस्तानी आतंकी और प्रतिबंधित सिख फॉर जस्टिस के नेता Gurpatwant Singh Pannun की पंजाब के अमृतसर और चंडीगढ़ स्थित संपत्तियों को जब्त कर लिया है। पन्नू इस समय अमेरिका में रह रहा है और वहां से लगातार अपने वीडियो जारी कर भारत के खिलाफ जहर उगलता रहता है। NIA ने पन्नू की जो प्रॉपर्टियां पंजाब में जब्त की है उसमें अमृतसर जिले के बाहरी इलाके के स्थित पैतृक गांव खानकोट के 46 कनाल कृषि संपत्ति और चंडीगढ़ के सेक्टर 15 सी स्थित उसका मकान शामिल है। जब्ती का यह है कि अब पन्नू संपत्ति का अधिकार खत्म हो गया है और यह संपत्ति भारत सरकार की हो गई है। बता दें कि 2020 में भी उसकी संपत्तियां कुर्क कर ली गई थी, जिसका मूल अर्थ यह था कि वो संपत्ति नहीं बेच सकता, लेकिन इस कदम के बाद पन्नू ने संपत्ति का मालिकाना हक भी खो दिया है। दरअसल Canada में खालिस्तानी आतंकी Hardeep Singh Nijjar की मौत को लेकर के भारत Canada के बीच लगातार तल्खी बढ़ती जा रही है। Canada में रहने वाले हिंदुओं को खालिस्तानी आतंकी Gurpatwant Singh Pannun ने धमकी देकर ये कहा कि वे देश छोड़ दें। इस पूरे मामले को लेकर के कनाडाई हिंदुओं ने ट्रूडो सरकार को एक चिट्ठी लिख करके ये मांग की है कि खालिस्तानी आतंकी पन्नू की स्पीच हेट क्राइम के तौर पर दर्ज की जाए। बता दें कि पन्नू जो है मूल रूप से पंजाब के खानकोट से ताल्लुक रखने वाला है और इस समय अमेरिका का नागरिक है। पंजाब यूनिवर्सिटी से लॉ की पढ़ाई करने के बाद पन्नू विदेश चला गया था, तभी से वो Canada और अमेरिका में रह रहा है। वो विदेश में रहकर ही खालिस्तानी गतिविधियों को अंजाम देता रहता है और समय-समय पर एक वीडियो जारी कर भारत सरकार के खिलाफ जहर भी उगलता है। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई की मदद से उसने सिख फॉर जस्टिस संगठन नाम से एक संगठन का गठन भी किया, जिस पर भारत ने 2019 में ही बैन लगा दिया था। और इस संगठन के तहत वो हर बार कहीं ना कहीं युवाओं को बरगलाने की कोशिश करता है, सिखों में दरार पैदा करने की भी कोशिश करता है। बता दें कि बीते कुछ समय से khalistani दोबारा से एक्टिव होते जा रहे हैं। Canada, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन में Khalistan समर्थकों ने अपनी आवाज को बुलंद कर लिया है। इस बीच दो सालों में चार खालिस्तानियों की मौत हुई है। इसमें से तीन की हत्या हुई है, जबकि एक बीमारी से मारा गया है। Khalistan समर्थकों ने इसकी हत्या का आरोप भारत पर लगाया है। बीते कुछ समय में Hardeep Singh Nijjar, अवतार सिंह खांडा, परमजीत पंजवाड़ और रिपुदमन सिंह मलिक की मौत हुई है। वहीं कनाडाई सरकार ने निज्जर की हत्या को लेकर के भारत सरकार पर ही सवाल उठा दिए। बता दें कि अपनी संसद में बोलते हुए Canada के पीएम Justin Trudeau ने बाकायदा निज्जर की हत्या जो कि जून में हुई थी उसका आरोप जो है सितंबर में भारत सरकार पर लगाया, या यूं कहे कि भारत की जो खुफिया एजेंसी है रॉ, उस पर लगा दिया। न सिर्फ ये किया बल्कि वहां पर उपस्थित एक सीनियर डिप्लोमेट को भी तत्काल प्रभाव से निष्कासित कर दिया। जिसके बाद क्या था, भारत ने भी ईंट का जवाब पत्थर से दिया और तत्काल यहां से भी Canada के एक सीनियर डिप्लोमेट को हटा दिया गया और यह कहा गया कि वो पांच दिन के भीतर भारत से चले जाए। तो वहीं दूसरी ओर न सिर्फ डिप्लोमेट्स को लेकर के अब बड़ा डिसीजन भारत का देखने को मिला, बल्कि जो कनाडाई वीजा है उस पर भी भारत सरकार ने पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया है। ऐसे में लगातार जो लोग हैं वो भारत का पक्ष लेते हुए नजर आ रहे हैं, फिर चाहे वो ब्रिटेन हो, अमेरिका हो या फिर अन्य देश हो। यहां तक कि चाइना ने भी इस वक्त भारत का समर्थन दिया है, भारत का सपोर्ट दिया है इस Canada भारत विवाद मामले को लेकर के। लेकिन जिस तरीके से कनाडाई पीएम Justin Trudeau ने ये बातें कही हैं, इसको लेकर के तमाम तरीके से निंदा भी की जा रही है। बता दें कि इससे व्यापार जगत में भी Canada को काफी ज्यादा नुकसान भी झेलना पड़ रहा है। दरअसल देखने को मिला कि महिंद्रा ग्रुप्स ने भी पूरी तरीके से अपने बाजार को Canada से समेटने का ऐलान भी कर लिया है। यानी कि महिंद्रा ग्रुप्स ने साबित कर दिया है कि बिजनेस एक तरफ लेकिन राष्ट्र प्रथम। तो वहीं दूसरी ओर लगातार एक के बाद एक भारत सरकार के द्वारा भी डिसीजंस लिए जा रहे हैं और सीधे तौर पर ये बातें कही गई हैं कि वाकई में अगर कनाडाई सरकार को यह लगता है कि निज्जर की हत्या में भारतीय खुफिया जांच एजेंसी रॉ का हाथ है, तो इस मामले को लेकर के वो विश्व पटल पर सबूत पेश करे। यानी कि सीधे तौर पर भारत सरकार ने यह बड़ी चुनौती जो है वो Canada को दे रखी है। फिलहाल Canada इस चुनौती को कब पूरी करता है ये देखना होगा, लेकिन जिस तरीके से कनाडाई सरकार ने यह आरोप लगाया है इसको भारत सरकार ने पूरी तरीके से बेतुका और जो है आधारहीन करार देते हुए निरस्त कर दिया है। लेकिन वही दूसरी ओर खालिस्तानी समर्थकों को लेकर के भी कड़ा एक्शन देखने को मिल रहा है, जहां पन्नू की ये प्रॉपर्टियां सीज कर ली गई है, जब्त कर ली गई है, तो इससे कड़ा संदेश जो है वो भारत सरकार के द्वारा इन खालिस्तानी समर्थकों को देने का प्रयास है कि भले ही आप विदेशों में रह रहे हो, विदेशों में रह करके खालिस्तानी मूवमेंट को कितना भी समर्थन दे दो या फिर भारत के खिलाफ कितना भी जहर उगल लो, लेकिन भारत सरकार भी ये भली भांति जानती है कि इस तरीके के लोगों को कैसे हैंडल करना है और शायद इसी वजह से पन्नू की प्रॉपर्टीज को सीज करके ये बड़ा और कड़ा संदेश जो है वो भारत सरकार के द्वारा, भारत की जो जांच एजेंसी NIA है उसके द्वारा पन्नू समेत तमाम खालिस्तानी समर्थकों को दिया गया है। बता दें इसी के साथ ही ये कहा भी जा रहा था कि जो लोग Canada में पनाह ले रहे हैं या फिर अन्य देशों में छिपे हुए हैं और Khalistan को समर्थन करते हैं और लगातार भारत के खिलाफ जहर उगलते हैं, पंजाब को भारत से अलग रखने का ख्वाब देखते हैं, Khalistan निर्माण करने का ख्वाब देखते हैं, तो इन तमाम लोगों के खिलाफ भी जल्द से जल्द एक्शन लिया जाएगा, उनके प्रॉपर्टीज को लेकर के एक्शन लिया जाएगा और ये चीजें अब धीरे धीरे देखने को मिल रही हैं। सीधे तौर पर कहें तो ये भारत सरकार का आतंक पर करारा वार देखने को मिल रहा है। इससे पहले भी पाकिस्तान भी कई दफा ये चीजें करता हुआ नजर आया था, लेकिन Modi सरकार के कार्यकाल में लगातार पाकिस्तान के इन तमाम जो वार हैं उसका करारा पलटवार किया गया, यानी कि भारत सरकार के द्वारा पाकिस्तान और चाइना इन दोनों ही देशों को ईंट का जवाब पत्थर से दिया गया। और अगर Khalistan मुद्दे को लेकर के खालिस्तानी समर्थक ऐसा करते हैं तो उन्हें भी भारत सरकार जो है बखूबी जवाब देना जानती है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।